जय श्री गणेश, जय श्री हरि। भगवान गणेश विघ्नहर्ता सारे विघ्नों को दूर करते हैं। गणेश चतुर्थी का पर्व चल रहा है और ऐसे में बुधवार के दिन गणेश चतुर्थी से संबंधित भगवान गणेश की ये कथा सुनने से हमारे घर परिवार सुहाग की लंबी आयु होती है और पीहर में भी सब साकुशल मंगल रहता है। तो भगवान की कृपा हमारे ऊपर बनी रहे, विघ्नहर्ता की कृपा हमारे ऊपर बनी रहे। तो आज हम सुनते हैं ऐसी एक अद्भुत और चमत्कारिक कथा जिससे हमारे जीवन के सारे विघ्न दूर होंगे। कहते हैं भगवान श्री गणेश हर विघ्न बाधा को दूर करते हैं, अपने सुहाग की लंबी आयु और ससुराल हमेशा खुशियों से भरा रहे, ऐसा वरदान देने वाले भगवान श्री गणेश की कथा सुनने से सारे जीवन के विघ्न दूर होते हैं। भगवान गणेश से जुड़ी हुई कुछ बातों को भी जानना चाहिए। गणेश जी को विघ्नहर्ता कहा जाता है। गणपति पूजन से सुहाग की लंबी उम्र का आशीर्वाद मिलता है। बुधवार के दिन गणेश पूजन के साथ ये कथा सुने। जय श्री गणेश, जय श्री हरे। भगवान श्री गणेश की पूजा हर पूजा से पहले की जाती है। महिलाएँ खासकर अपने पति की लंबी आयु के लिए भगवान श्री गणेश की पूजा ज़रूर करती हैं। ऐसी मानता है कि गणेश की पूजा करने से पति की लंबी आयु होने के साथ साथ ससुराल हमेशा खुशियों से भरा रहता, वहाँ कोई भी दुख दरिद्रता कभी नहीं आती है। तो आइए जानते हैं लंबी आयु के लिए, सुहाग की लंबी आयु के लिए भगवान श्री गणेश की अद्भुत कथा जो कि इस प्रकार है। भगवान श्री गणेश की सुहाग का आशीर्वाद देने वाली कथा। एक समय की बात है, एक भाई बहन रहते थे। बहन का नियम था कि वह अपने भाई का चेहरा देखकर ही खाना खाती थी। हर रोज वह सुबह उठती थी और जल्दी जल्दी सारा काम करके अपने भाई का मुंह देखने के लिए उसके घर जाती थी। एक दिन रास्ते में एक पीपल के नीचे गणेश जी की मूर्ति रखी थी। उसने भगवान के सामने हाथ जोड़ के कहा, मेरे जैसा सुहाग अमर सुहाग और मेरे जैसा अमर पीहर सबको दीजिए। ये कह के वे आगे बढ़ जाती है। जंगल की झाड़ियों की कांटे उसके पैरों में चुभ जाते हैं। जय श्री राधे, जय श्री गणेश। एक दिन भाई के घर पहुंची और भाई का मुंह देखकर बैठ गई तो भाभी ने पूछा, पैरों में क्या हो गया? ये सुनकर उसने भाभी को जवाब दिया कि रास्ते में जंगल की झाड़ियों के गिरे हुए कांटे पाँव में चुभ गए। जब वह वापस अपने घर आ जाए तब भाभी ने अपने पति से कहा कि रास्ते को साफ करवा दो, आपकी बहन के पाँव में बहुत सारे कांटे चुभ गए हैं। भाई ने तब कुल्हाड़ी लेकर सारी झाड़ियों को काट कर रास्ता साफ कर दिया, जिससे गणेश जी का स्थान भी वहां से हट गया। ये देख के भगवान गुस्सा हो गए और उसके भाई के प्राण हर लिए। लोग अंतिम संस्कार के लिए जब भाई को ले जा रहे थे तब उसकी भाभी रोते हुए लोगों से कही, थोड़ी देर रुक जाओ, उसकी बहन आने वाली, वह अपने भाई को मुंह देखे बिना नहीं रह सकती है।
उसका ये नियम है। तब लोगों ने कहा, आज तो देख लेगी, पर कल कैसे देखेगी? रोज दिन की तरह बहन अपने भाई का मुंह देखने के लिए जंगल में निकली। तब जंगल में उसने देखा कि सारा रास्ता साफ किया हुआ है। जब आगे वे बढ़े तो उसने देखा कि सिद्धि विनायक को भी वह वहाँ से हटा दिया गया। तब उसने जाने से पहले गणेश जी को एक अच्छे स्थान पर रखकर उन्हें स्थान दिया और हाथ जोड़कर बोली, भगवान मेरे जैसा अमर सुहाग और मेरे जैसा पीहर सबको देना। और फिर बोलकर आगे निकल गए। तब भगवान ने सोचा कि अगर इसकी बात मैंने नहीं सुनी और नहीं मानी तो हमें कौन पूछेगा। तब सिद्धि विनायक ने उसे आवाज़ दी, बेटी इस खिचड़ी की सात पत्तियां लेकर जा और उससे कच्चे दूध में घोलकर भाई के ऊपर छींटा मार देना, वह उठकर बैठ जाएगा। ये सुनकर जब बहन पीछे मुड़ी तो वहाँ कोई नहीं था। फिर वह सोचने लगे, ये किसने आवाज़ दी, जैसा सुना है वैसे ही करती हूँ। फिर वह सात एक खिचड़ी की पत्तियाँ लेकर अपने भाई के घर पहुँची। उसने देखा वहाँ पे कई लोग बैठे हुए और भाभी रो रही है, भाई की लाश रखी है। तब उसने उस पत्तियों को बताए हुए नियम के तहत भाई के ऊपर इस्तेमाल किया। तब भाई उठकर बैठ गया। भाई बहन से बोला, आज बहुत गहरी नींद में सो गया। तब बहन बोली, ये नींद किसी दुश्मन को भी ना आए। और उसने सारी बातें अपने भाई को बता दी। तो मानता के अनुसार ये गणेश जी की चमत्कारिक कथा सुनने से सारे विघ्न दूर होती है, घर परिवार में सुख शांति समृद्धि आती है। अगर आप गणेश जी की पूजा करते हैं और विघ्नहर्ता की कृपा पाने चाहते हैं तो कमेंट्स में ओम गंग गणपते नमः अवश्य लिखें। ऐसा करने से आपके जीवन के सारे विघ्न विघ्नहर्ता दूर कर देंगे। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके लाइक और कमेंट में कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको यहाँ पे इस प्रकार की वीडियो सुनने को और देखने को मिलेंगे। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।